अगर आपको एक immigrant loan चाहिए then please don't skip this video because अगले कुछ मिनट्स में मैं आपको एक ऐसे startup के बारे में बताने वाला हूँ जो आपको बिना Credit score, बिना collateral एंड बिना co-signer एक लोन प्रोवाइड कर सकती है। सो हे एवरीवन, मेरा नाम है विशाल और आज हम बात करने वाले immigrant loan के बारे में। सो जल्दी से इस video को शुरू करते हैं। तो हम में से बहुत से लोग लाइक यूएस में शिफ्ट होना चाहते हैं, बट स्टार्टिंग में हमारे पास फंड्स की कमी होती है, रेंट देने के लिए पैसे नहीं होते हैं। तो और ऐसे में यूएस में नॉन यूएस सिटीजन्स को लोन मिलना काफ़ी मुश्किल होता है, बट अब नहीं। इस video में आज मैं एक ऐसे startup के बारे में बात करने वाला हूँ जिसका नाम है Stilt, और Stilt एक यूएसए बेस्ड startup है जो immigrants को लोन प्रोवाइड करती है। यहाँ पे मैं सारी चीज़ें कवर करूँगा जैसे eligibility, loan process and charges, तो सारी चीज़ें कवर होंगी, तो video को बिल्कुल स्किप मत करना। तो सबसे पहले बात करते हैं लोन एलिजिबिलिटी की। तो नॉर्मली यूएस में लोन लेने के लिए आपके पास एक यूएस सिटीजनशिप होनी चाहिए और आपका Credit score काफ़ी ज़्यादा अच्छा होना चाहिए। पर नॉर्मली हमारा Credit score इतना अच्छा नहीं होता और हमें लोन नहीं मिल पाता। पर Stilt के साथ आप बिना Credit score, बिना एक अच्छे Credit score आप लोन ले सकते हो और ये बहुत ही अच्छी बात है। अब यहाँ पे इस लोन को लाइक कंप्लीटली लेने के लिए आपको इस एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में फिट होना होगा। नंबर वन, यहाँ पे आपकी एज 18 प्लस होनी चाहिए। नंबर टू, आपके पास एक यूएस वीज़ा होना चाहिए जिसकी जो वैलिडिटी है वो एटलीस्ट सिक्स मंथ्स की होनी चाहिए। नंबर थ्री, आपके पास एक यूएस नंबर या फिर एक यूएस एड्रेस होना चाहिए जो आपके नाम पे रजिस्टर्ड हो। नंबर फोर, आपके पास एक यूएस अकाउंट होना चाहिए जो आपके नाम पे रजिस्टर्ड हो। एंड नंबर फाइव है, आपको यूएस में फिजिकली प्रेजेंट होना होगा लोन के प्रोसेस को कंप्लीट करने के लिए। और अगर आप इस एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में फिट होते हैं तो आप लोन के लिए एलिजिबल है। अब बात करते हैं लोन प्रोसेस की। अब यहाँ पे Stilt आपको बिना Credit score के लोन प्रोवाइड करता है, इसीलिए Stilt यहाँ पे बहुत सारे फैक्टर्स को कंसिडर करता है आपकी लोन एप्लीकेशन को कंप्लीट करने के लिए। जैसे यहाँ पे Stilt आपकी एम्प्लॉयमेंट एंड एम्प्लॉयमेंट एबिलिटी को चेक करता है, मतलब आप कहाँ पे जॉब कर सक करते हो या आप कहाँ पे जॉब कर सकते हो, आपकी कितनी पेमेंट हो सकती है। अगर आप जॉब करते हो तो आपकी जो लोन एप्लीकेशन है उसके लिए एक बहुत ही पॉजिटिव न्यूज़ है, बट अगर आप जॉब नहीं भी करते हो स्टिल आप एक लोन के लिए एप्लीकेबल हो। और सेकंड पॉइंट यहाँ पे है एजुकेशन। Stilt आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशंस को यूज़ करता है लोन एप्लीकेशन को फुलफिल करने के लिए, लाइक आपने कितनी पढ़ाई की है, आप कितने केपेबल हो, एंड ये सारी चीज़ें Stilt अपने डेटा में यूज़ करता है। एंड जो थर्ड चीज़ है वो है आपका फाइनेंशियल बिहेवियर, लाइक आपके अकाउंट में कितने पैसे हैं, आप कितने ट्रांजेक्शन्स करते हो, कितने डेप्थ है और लाइक कितने आपके बैंक्रप्सीज है, और सारी चीज़ें जो है बेसिकली फाइनेंशियल बिहेवियर में आती है वो सारी चीज़ें यहाँ पे चेक की जाएगी और इससे आपका लाइक जो लोन पेइंग कैपेसिटी है उसको प्रेडिक्ट किया जा सकता है और इससे आपको लाइक बहुत ही एक पॉजिटिव रिजल्ट देखने को मिलेगा आपके लोन रिजल्ट में। एंड लास्ट Stilt आपके Credit score को भी चेक करेगा और इसे आप एक फॉर्मेलिटी समझ सकते हैं जो कि ज़रूरी है और मतलब आप बिना हाई Credit score के भी लोन के लिए एलिजिबल होंगे। नाउ सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट की बात करते हैं और वो है loan charges and like application process. तो यहाँ पे Stilt immigrant loan के जो इंटरेस्ट रेट है वो स्टार्ट होती है 7.99% से और ये इंटरेस्ट रेट हर एक लोन प्रोफाइल के लिए लाइक अलग अलग हो सकती है और ये कंप्लीटली आपके लोन एप्लीकेशन डेटा पे डिपेंड करती है। और यहाँ पे स्टिल्ट लोन में आपको कोई भी हिडन चार्जेस देखने को नहीं मिलते हैं। लाइक आप किसी भी करेंसी में फंड्स ट्रांसफ़र कर सकते हो बिना किसी एडिशनल कॉस्ट के, आपको कोई भी एनुअल मेंटेनेंस फीस देखने की ज़रूरत नहीं है, ना ही कोई हिडन चार्जेस है। तो इन सब चीज़ों को कंसिडर करके आपको बहुत ही एक मेजर एडवांटेज देखने को मिलता है स्टिल्ट लोन के साथ। अब यहाँ पे अगर आपको लोन अप्लाई करना है तो ये बहुत ही ज़्यादा सिंपल प्रोसेस है। आपको जस्ट इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिल जाएगी, उस लिंक पे आपको क्लिक करना है। आप स्टिल्ट की वेबसाइट पे चले जाओगे, वहाँ पे आपको सबसे पहले अपना वीज़ा टाइप सिलेक्ट करना है। वीज़ा टाइप सिलेक्ट करने के बाद आपको सारी डिटेल्स को फिल कर देना है। फिल करने के बाद आपको डिटेल्स सबमिट कर देनी है। अब स्टिल्ट आपको फास्टर लोन प्रोसेसिंग ऑफर करता है, इसीलिए डिटेल्स सबमिट करने के बाद आपको 24 घंटे के अंदर लोन अपडेट देखने को मिल जाएगी। एंड अगर आप एलिजिबल होंगे तो आपको एक प्रोमिसरी नोट सेंड किया जाएगा एंड साइन करने के बाद आपको दो से तीन दिन में फंड्स मिल जाएंगे। अब फाइनली बात करते हैं कि आप इस लोन को रीपे कैसे कर सकते हो। तो स्टिल्ट आपको बहुत ही ईजी पेमेंट ऑप्शंस प्रोवाइड करता है। तो आप स्टिल्ट की वेबसाइट को यूज़ करके अपनी पेमेंट्स को शेड्यूल कर सकते हो। लाइक आपको किस दिन कितने पैसे देने वो आप शेड्यूल कर सकते हो एंड या फिर आप ड्यू डेट के पहले मैनुअली जाके पेमेंट कर सकते हो, या फिर आपको ऑटोमेटिक पेमेंट्स का भी ऑप्शन मिल जाता है जिसे आप इजीली सेटअप कर सकते हो। एंड अगर आप अपना लोन डेट के पहले ही लाइक ख़त्म करना चाहते हो, बंद करना चाहते हो, तो वो भी आप कर सकते हो और यहाँ पे आपको कोई भी एक्स्ट्रा चार्जेस देखने को नहीं मिलेंगे। इसीलिए मैं आपको हाईली रिकमेंड करता हूँ स्टिल्ट। तो आप डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक को यूज़ करके स्टिल्ट के बारे में और जान सकते हो। और यहाँ पे ये वीडियो खत्म हो जाती है और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना एंड मैं आपको मिलता हूँ अपनी अगली वीडियो में। बाय।